क्या आपने कभी अदरक को न्यूज़पेपर पर रखा है? अगर नहीं तो आज मैं आपको अदरक का न्यूज़पेपर पे बहुत ही बढ़िया सा यूज़ बताऊंगी और उसके साथ ही साथ बहुत ही यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिनको देखने के बाद आप कहोगे काश पहले पता होता। तो चलिए देरी ना करते हुए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो यहाँ देखिए मैंने अदरक ले ली है। अब इस समय अदरक काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आ रही है और अदरक को हमें यूज़ करना चाहिए, इससे सर्दी, खांसी, ज़ुकाम जैसी समस्या नहीं होती है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि ज़्यादा मात्रा में अदरक हम लेकर आ जाते हैं, कभी सस्ती मिलती है, इसको जब हम स्टोर करते हैं तो ये बहुत जल्दी से ख़राब हो जाती है, सड़ने लगती है। तो इसको स्टोर करने का बढ़िया सा ट्रिक बताऊंगी जिससे आप इसको महीनों स्टोर कर पाएंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो आपको स्टोर करने से पहले एक छोटा सा काम करना है। जो भी बर्तन आपको लेना है वो सूखा और साफ़ होना चाहिए। उसके बाद इसके तले में हमें न्यूज़पेपर को डाल देना है। न्यूज़पेपर की जगह आप टिश्यू पेपर या कॉपी का पेपर भी ले सकते हैं। अब इस तरह से डालने के बाद आपको ऊपर से भी पेपर को रख देना है। उसके बाद अब आप इसका ढक्कन लगाइए और इसको फ्रिज में स्टोर कर दीजिए। ये महीनों तक ख़राब नहीं होती है। जब भी मैं ज़्यादा क्वांटिटी में अदरक लेकर आती हूँ इसी तरह से स्टोर करती हूँ, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होती है। I hope आपको ये ट्रिक भी पसंद आया होगा। अब देखिए यहाँ मैंने मसाले लिए हैं। मसाले का इस्तेमाल हम सभी लोग अपनी सब्जियों में करते हैं। इस तरह के जो खड़े मसाले होते हैं, मैं तो हमेशा यही मसाले यूज़ करती हूँ क्योंकि पिसे मसाले में अक्सर मिलावटी होता है तो मैं उसको अवॉइड करती हूँ। लेकिन आपने देखा होगा जो मार्केट से हम मसाले लेकर आते हैं उसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है, लेकिन जो घर पे हम मसाले बनाते हैं उसकी खुशबू अच्छी नहीं होती है। तो इसकी खुशबू और इसका कलर डार्क करने के लिए छोटा सा ट्रिक मैं आपको बताऊंगी। आपको क्या करना है, जो भी मसाले आप ले रहे हैं इनको अच्छे से आपको ड्राई रोस्ट करना है। एकदम लो फ्लेम पर इसे ड्राई रोस्ट करना है और जैसे ही इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगे बस हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और उसके बाद अच्छे से इसको ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद जब आप इसको पीसेंगे ना तो आप देखेंगे इसका कलर भी डार्क होगा और खुशबू भी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आएगी। जब आप इसको किसी भी सब्ज़ी में डालेंगे बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है इससे। तो यहाँ पर जो भी मसाले आप लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं अपने हिसाब से। तो मैंने यहाँ देखिए मसालों को ड्राई रोस्ट कर लिया है। उसके बाद इसको हमें मिक्सी जार में डाल के पीस लेना है। ये मसाला जल्दी से ख़राब भी नहीं होता है, लंबे समय तक स्टोर रहता है और खुशबू तो बहुत ही अमेजिंग आती है। साथ ही मैंने यहाँ पर कुछ करी के पत्ते ले लिए हैं, इसको भी मैं मसाले के साथ पीस लेती हूँ। बहुत सारे इसके बेनिफिट होते हैं। अब देखिए मैंने इसको पीस लिया है, कलर आप देख सकते हैं डार्क है और खुशबू तो इतनी ज़्यादा है कि पूरे घर में मसाले की खुशबू आ रही है। तो जब भी आपको मसाला पीसना है इस ट्रिक को ज़रूर से इस्तेमाल कीजिएगा। आपको धूप में भी सुखाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही कम टाइम में आपका मसाला बनके तैयार हो जाता है। I hope आपको ये ट्रिक भी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा।
अगला ट्रिक है हमारा इस तरह के बॉक्स को लेकर। तो देखिए, जब भी हम कोई ड्राई फ्रूट वगैरह या फिर बच्चों के टॉयज़ लेकर आते हैं तो बॉक्स के साथ मिलते हैं। अब हम क्या करते हैं, अगर ड्राई फ्रूट का बॉक्स है तो ड्राई फ्रूट यूज़ करते हैं और बॉक्स को उठा के फेंक देते हैं। लेकिन ये बॉक्स भी हमारे बहुत काम आने वाला है। तो यहाँ देखिए, मैंने बॉक्स ले लिया है। अब इसके अंदर जो है पॉलीथीन लगी हुई है साइड में और यहाँ पर ऑलरेडी कट लगा हुआ है। अगर कट नहीं है तो आप इसको कट कर सकते हैं किसी भी चाकू की मदद से। तो मैंने पॉलीथीन को हटा दिया है, ये कट खुल गया है। अब इसका यूज़ हम कहाँ पर लेंगे, चलिए देख लेते हैं। तो दोस्तों, जब भी हम मार्केट से सब्जी वगैरह लेकर आते हैं तो इस तरह की ढेरों पॉलीथीन हमारे घर में इकट्ठा हो जाती हैं। इनको इधर उधर रखते हैं तो स्पेस बहुत ज़्यादा लगता है, बहुत ज़्यादा ये मैसी लगते हैं देखने में। तो इनको ऑर्गेनाइज़ करने के लिए मैं आपको छोटा सा ट्रिक बताऊंगी। आपको एक बॉटल लेना है और इस बॉटल में हमें एक एक करके सारी पॉलीथीन को पहनाते जाना है इस तरह से। अब आप सोच रहे होंगे बॉटल को हम पॉलीथीन क्यों पहनाएंगे, वो भी आपको वीडियो में आगे पता चलेगा। तो यहाँ देखिए, जितनी भी पॉलीथीन आपके पास पड़ी हैं आपको यही काम करना है। तो मैंने फ़िलहाल इतनी ही पॉलीथीन डाली हुई हैं, अगर आपको और भी डालनी है तो आप इसी तरह से डाल सकते हैं। तो चलिए मैं इसे यूज़ करके दिखाती हूँ कि इसको हमें कैसे यूज़ करना है। अब हमें वही बॉक्स लेना है जिसमें कट लगा हुआ है। मैंने आपको पहले ही बताया है, अगर बॉक्स में कट नहीं है तो आप चाकू की मदद से कट लगा सकते हैं। और इस तरह से देखिए, सारी पॉलीथीन को हमें इस बॉक्स के अंदर डाल देना है। अब आपको जब भी ज़रूरत है पॉलीथीन इस तरह से इजी तरह से निकाल सकते हैं। आपको बॉक्स बार-बार निकालने की या खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जहाँ भी आप रखेंगे इसी तरह से पॉलीथीन निकाल सकते हैं। इस तरह से हमें पॉलीथीन दिखाई भी देती रहती है और एरिया मैसी भी नहीं दिखता है। बहुत ही कम जगह में ज़्यादा सामान हमारा ऑर्गेनाइज हो जाता है। आई होप आपको ट्रिक पसंद आया होगा। अगला ट्रिक है हमारा झाड़ू को लेकर। देखिए, इस तरह की जो नारियल झाड़ू होती है हम सभी लोग अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं। जब भी हम नया झाड़ू लेकर आते हैं तो आपने देखा होगा इसकी जो सींक होती है ना, छोटी बड़ी छोटी बड़ी होती हैं, और जब हमें पानी वगैरह साफ़ करना होता है तो अच्छे से पानी साफ़ नहीं होता है। तो इसके लिए आपको छोटा सा काम करना है। जब भी आप नया झाड़ू लेकर आएँ आपको कैंची लेनी है और कुछ स्पेस छोड़ने के बाद झाड़ू को इस तरह से आगे के साइड से हमें कट कर देना है। इससे क्या होगा, इसके जितने भी छोटे बड़े सीख थे वो लगभग इक्वल आ जाएंगे, एकदम बराबर हो जाएंगे। अब आप इसको यूज़ करेंगे तो पानी या फिर कूड़ा बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएगा, क्योंकि आगे के छोटे बड़े सीख होते हैं, इनसे कूड़ा या फिर पानी अच्छे से क्लीन नहीं हो पाता है। तो छोटा सा ट्रिक है, एक बार आजमा कर ज़रूर देखिएगा। आई होप आपको ये ट्रिक भी पसंद आया होगा। तो चलिए अगला ट्रिक भी देख लेते हैं।
दोस्तों, सुई धागे का इस्तेमाल हम सभी लोग अपने घरों में करते हैं, लेकिन जब भी हमें सुई में धागा डालना होता है तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि छोटी वाली जो सुई होती है ना, इसमें धागा जल्दी से डलता नहीं है, क्योंकि इसका छोटा सा माउथ होता है, या फिर सिलाई मशीन में हमें धागा डालना होता है तब भी नहीं डालता है। तो दोनों ही मशीन या फिर हाथ वाली सुई में धागा डालने का आसान तरीका मैं आपको बताऊँगी। आपको लेना है एक झाड़ू और झाड़ू का बाल इस तरह से हमें निकाल लेना है। उसके बाद इस बाल को अच्छे तरीके से क्लीन कर देना है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा वेस्टेज है वो निकल जाए। उसके बाद इसको हमें यू शेप में फोल्ड कर लेना है कुछ इस तरह से देखिए। और अब हमें इसको साइड कर देना है। उसके बाद हमें लेना है बिंदी। दोस्तों, कुछ बिंदी हमारे पास ऐसे होते हैं जिनको हम यूज़ नहीं करते हैं, एक्स्ट्रा पड़ी रहती हैं, उन बिंदी का आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, इस तरह से देखिए, ये जो हमने बाल लिया था झाड़ू का, उसमें हमें बिंदी को चिपका देना है। दोनों साइड से बिंदी को चिपकाना है ताकि बाल अंदर के साइड अच्छे से सेट हो जाए। अब एक्स्ट्रा जो झाड़ू का बाल है उसको हमें निकाल देना है। ये टूल हमारा बनके तैयार हो चुका है। अब इस टूल को हमें सुई के अंदर डाल देना है। अब देखिए जो बाल है इसका कितना ज़्यादा एरिया है, इसमें आप धागे को डालेंगे और उसके बाद इस तरह से पकड़ के खींचेंगे। इससे धागा डालना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। जिनको भी कम दिखाई देता है वो भी इस तरह से सुई में धागा डाल सकते हैं। इस टूल को आप सिलाई मशीन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ट्रिक अच्छा लगा है लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, जब भी हम नेल पेंट लगाते हैं तो आपने देखा होगा कभी-कभी जल्दीबाजी होती है और नेल पेंट लगाते हैं तो नेल्स के साइड की स्किन पे चिपक जाती है, उसके बाद वो निकलती नहीं है और हमें जल्दीबाजी में जाना है तो उसको निकालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए आपको छोटा सा काम करना है, आपको लेना है कोकोनट ऑयल और साइड की स्किन पे लगा देना है, नेल्स पे नहीं लगाना है। अब देखिए नेल पेंट जब आप लगाएंगे तो चाहे साइड की स्किन पर भी लग जाएगी, बिल्कुल भी निकालने में मुश्किल नहीं आएगी। देखिए मैं आपको स्किन पे लगा के भी दिखा रही हूँ। इस तरह से मैंने लगा लिया है। अब आपको लेना है ईयरबड। ईयरबड की मदद से जो साइड की स्किन पे नेल पेंट लगा है उसको हमें निकाल देना है। तो इस तरह से एकदम परफेक्ट शेप में नेल पेंट हमारा लग जाता है कोकोनट ऑयल की मदद से। तो जब भी आप नेल पेंट लगाएं साइड की स्किन पर थोड़ा सा ऑयल ज़रूर लगा कर देखें। देखिए मैं आपको निकाल के भी दिखा रही हूँ कितना अच्छे तरीके से नेल पेंट हमारा लग चुका है। I hope आपको ये ट्रिक भी पसंद आया होगा। तो जब भी आपको नेल पेंट लगाना है ये वाला ट्रिक ज़रूर से इस्तेमाल करके देखिएगा। अगला ट्रिक है हमारा अखरोट को लेकर। दोस्तों, सर्दियाँ आते ही हम सभी लोग इस तरह के ड्राई फ्रूट्स इस्तेमाल करते हैं ताकि हम सर्दी से बचे रहें। अब देखिए क्या होता है, जब भी हमें अखरोट तोड़ना होता है तो ये अच्छे से टूटता नहीं है और हम किसी भी भारी चीज़ से इसको तोड़ते हैं तो अंदर का जो इसका अखरोट रहता है वो भी टूट जाता है। तो इसको तोड़ने का मैं आपको छोटा सा ट्रिक बताऊंगी। आपको क्या करना है, इस तरह से अखरोट को रखना है। इसके जो साइड की लाइन होती है ना, उसको हमें एक दूसरे के अपोजिट रखना है और दोनों हाथों की मदद से इसको दबा देना है। इस तरह से देखिए अखरोट बहुत ही अच्छे तरीके से टूट जाता है, अंदर का अखरोट भी नहीं टूटता है। तो ये ट्रिक बहुत ही काम का है। जब भी आपको कोई चीज़ ना मिले, भारी चीज़, और आपको ऐसे ही अखरोट तोड़ना है तो आप इस तरह से तोड़ सकते हैं। ये ट्रिक ट्रैवलिंग वगैरह में बहुत काम आता है। तो देखिए मैंने तोड़ के आपको दिखा दिया दूसरा भी। इस तरह से आप बहुत ही आसान तरीके से इसको तोड़ सकते हैं। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों आपको इनमें से कौन सा टिप सबसे अच्छा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो देखने के लिए लिंक एंड स्क्रीन में है, आप वहां से देख सकते हैं। और आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हमें भी पता चल सके हमारी वीडियो कहां कहां से देखी जा रही है। कल फिर मिलती हूँ न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।